Hi friends, welcome to ixamBee. Very good morning to all of you. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for your examination. तो शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है 16 November 2022. So I always keep reminding कि BeePedia को डाउनलोड कर लो, PDF को डाउनलोड कर लो। मैं इसलिए करता हूँ so that you can revise it. आप में से जिन लोग कर रहे हो, you know, you are reaping benefit and you are telling me कि it's working, so thank you so much for following the advice. बाकी लोग भी शुरू करके देखो, नहीं काम करेगा तो आप नहीं करना, but till the time it's working please keep doing it. So yes, let's begin with the first piece of news, that is LeadIT Summit 2022. तो देखो, सबसे पहले समिट के बारे में समझते हैं। ये जो समिट है ना, इसका फुल फॉर्म है the leadership group for industry transition. ठीक है, अब ये कब हुआ था? अब ये जो, आ, मतलब ये जो समिट है, ये जो ग्रुप लिखा हुआ है ना, it is those like minded nations and companies that are committed to achieve the Paris agreement. ठीक है, अब ये लॉन्च कब हुआ था? It was launch by the government of Sweden. तो देखो, ये सब नाम आपको याद रखना है। अब आप सोच रहे हो कि मैं स्वीडन का चीज आपको याद रखने बोल रहा हूँ, तो आपको समझ में आएगा आगे कि मैं क्यों बोल रहा हूँ। Sweden and India at the United Climate, uh, UN Climate Action Summit in September 19 and it's supported by the World Economic Forum. तो दिख गया, Government of Sweden and Government of India ने मिलके इसको लॉन्च किया था सितंबर 19 में एंड इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से भी सपोर्ट मिला हुआ है। LeadIT members subscribe to the notion that energy intensive industry can and must progress on low carbon pathway aiming to achieve the net carbon zero emission. So India and Sweden को और जो ग्रुप में है उनको ऐसा लगता है कि आज वो कंट्री इतने इंडस्ट्रियलाइज नहीं है जितना कि यूरोप एंड यूएस है, तो वो भी इंडस्ट्रियलाइज बन सकते हैं in a path where there is low carbon emission, क्योंकि यूएस और यूरोप तो पूरा मतलब वो आज से इंडस्ट्रियलाइज नहीं है, वो बहुत पहले से है एंड ऑब्वियसली वो ग्रीन एनर्जी से नहीं है वो, राइट। सो अब हम देखते हैं कि लेटेस्ट न्यूज क्या है। तो देखो, इसका जो समिट है 2020 का, ये इसको होस्ट किया है by India and Sweden at COP 27 Sharm el Sheikh Egypt. जो COP 27 Sharm el Sheikh में चल रहा है उसमें इसको उसका समिट कराया गया। अब ये समिट क्यों हुआ?
Again the same reason to focus on the low carbon transition of the hard to abate industrial sector. अब हाईलाइट क्या है? LeadIT Summit statement 2022 launched. LeadIT member re-emphasize the commitment to pursue the low carbon transition. अब आप सोच रहे हो कि ये समिट का स्टेटमेंट को लॉन्च हो गया लेकिन सर ने तो दिया ही नहीं। तो देखो यहाँ पे ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट लिखा हुआ नहीं है तो इसीलिए मैंने इसको नहीं लाया। With this let's move forward to the next news, वो है Export Import Data. ठीक है, तो देखो इंडिया का जो एक्सपोर्ट है ना, contract for the first time in two years, import moderate. तो देखो एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट होना मतलब इट्स ऑब्वियसली नॉट गुड। एक तो हम फिस्कल डेफिसिट में ही है, हम जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं वो नेगेटिव में ही रहता है। जैसे कि आप देख सकते हो हमारा एक्सपोर्ट 58.36 बिलियन है, whereas the import is 73 billion. ठीक है, लेकिन अगर हम ग्रोथ देखेंगे ना तो देखो ये अक्टूबर 21 में, माने जो कंपैरेटिव पीरियड है पिछले साल का, ये अक्टूबर का डेटा है, वो 56.10 से 58.36 आया है। So yes we have grown somewhere around you know 4% से थोड़ा ज़्यादा है। और ये देखो आप पैंसठ परसेंट अप्रोक्सीमेट टू 73%, तो ये भी बढ़ता हुआ दिख रहा है, लेकिन जो पेस है वो स्लो हुआ है, वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। ठीक है, जैसा कि अगर हम की कमोडिटीज की बात करें तो engineering goods, gems and jewellery, petroleum product, organic inorganic chemical, drug and pharma, तो मतलब ये हम बहुत हैवी क्वांटिटी में एक्सपोर्ट करते हैं। Engineering goods, gems and jewellery, petroleum products, तो येस हम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करते हैं क्योंकि हमारे पास रिफाइनरी है, हम क्रूड ऑयल लाते हैं, उसके बाद हम उसके प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट भी करते हैं। बहुत सारे देशों के पास कच्चा तेल है, मतलब क्रूड ऑयल है, लेकिन रिफाइनरी नहीं है। कुछ दिन पहले हमने न्यूज़ में देखा था ना, मंगोलिया, मंगोलिया, मंगोलिया क्या किया, Megha engineering services, infrastructure and engineering services, Hyderabad based एक कंपनी, उसके साथ 790 मिलियन का एक डील किया है। जो ये हैदराबाद बेस्ड कंपनी मंगोलिया में क्या करेगी, मंगोलिया का शहर उलान बटार, वहाँ पे ऑयल रिफाइनरी लगा के देगी, राइट। तो ऐसे बहुत सारे देश हैं जिनके पास रिफाइनरी नहीं है, तो वहाँ पे हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, राइट। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखो एक चीज आप समझो, मतलब ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग आपको लगेगा, जो मॉनेटरी पॉलिसी होता है एमपीसी, है ना, वो एक ट्राइलेमा में होता है। उसका रियल जो ये होता है इकोनॉमिक ग्रोथ, एक होता है इकोनॉमिक ग्रोथ, एक होता है तुम्हारा इन्फ्लेशन, एक होता है तुम्हारा एक्सचेंज रेट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमको स्लो डाउन दिख रहा है, मतलब अगर हम इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए रेपो रेट को ऊपर लेके जाएँगे तो प्रॉब्लम हमको ग्रोथ में दिखेगा, थोड़ा स्लो डाउन होगा, वो हमको इस डेटा में दिख रहा है, राइट। एंड कुछ और भी डेटा है, फॉर एग्जांपल कॉर्पोरेट का जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी गिर गया है, ऑल्दो वो न्यूज़ एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे नहीं रखा, but yes you should know ये सब कोरिलेटेड है, ये ऑटोमेटिक नहीं हो रहा है, it's because of the high repo rate. Credit supply जो है उसको काट दिया गया है, उसको कर्ब किया गया है, सो इकोनॉमिक ग्रोथ में वो थोड़ा सा हैम्पर करता है। तो इसको और इनडेप्थ नहीं समझेंगे, इतना ही काफी था। Let's move to the next news, that is ABRY data, Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana, ठीक है। तो ये कब लॉन्च हुआ था? ये लॉन्च हुआ था during the time of Covid, जहां पे गवर्नमेंट ने क्या बोला था, for new employ with the wage below 15,000 the government will pay both employees and employee contribution toward EPF for 2 years in total 24% of the wage. जो एम्प्लॉयर या जो एस्टेब्लिशमेंट या जो कंपनी 1000 वर्कर तक का आ, है, वहां पे 15,000 से नीचे जिनको भी सैलरी मिलता है उसका जो पीपीएफ कॉन्ट्रीब्यूशन मतलब पीएफ कंट्रीब्यूशन है, चाहे वो एम्प्लॉय साइड का हो या एम्प्लॉयर साइड का, दोनों में क्या होता है, दोनों में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको पे करेगा, ठीक है। तो उसी का हम डेटा देखते हैं। तो एज ऑफ नाउ वो स्कीम का जो बेनिफिशियरी टोटल 7.2 मिलियन एस्टिमेटेड किया गया था, but as of now 5.9 million worker और समवेयर अराउंड 1.5 लाख एस्टेब्लिशमेंट इन the country उनको ये बेनिफिट मिल चुका है। अगर हम स्टेट की बात करें तो कौन से स्टेट सबसे आगे है? राजस्थान सबसे आगे है, ठीक है। राजस्थान विद 20.4% आप इसको बोल सकते हो। गुजरात 15% के पास, उत्तर प्रदेश 14% के पास, तमिलनाडु 12.5% के पास, हरियाणा 11.5%, महाराष्ट्र 8.10% और तेलंगाना 7.70%। तो ये डेटा मतलब राजस्थान सबसे टॉप है, ये तो आपको याद रखना है। लेकिन अगर हम एब्सोल्यूट नंबर्स की बात करें तो देखो महाराष्ट्र सबसे आगे है। आप यहाँ पे वर्कर्स बेनिफिटेड में देखो सबसे बड़ा कौन है, महाराष्ट्र, 9,64,493, ठीक। यहाँ पे अगर हम बात करें तो 4,24,809, ये number not not sorry not this is not second, this is second, Tamil Nadu is second, ठीक है, आठ लाख चार हजार दो two hundred forty three, this is second. So इस प्रकार से Maharashtra in terms of number आगे है, but in terms of you know percentage beneficiaries तो आगे कौन है, Rajasthan. So with this let's move forward to the next news, वो है Population. तो देखो, आपने अभी कई दिनों से न्यूज़ सुना होगा कि जो दुनिया का Population है वो आठ बिलियन को क्रॉस कर गया है। वेयर we stand, right. अभी हमारा एक्चुअल डेटा आना बाकी है। हमारा जो डेटा है वो प्रोजेक्टेड ही है, क्योंकि हमारा 2021 में जनगणना जो सेंसस होना था वो कोविड की वजह से नहीं हो पाया, वो किसी भी मोमेंट पे शुरू गवर्नमेंट करवा सकती है। India's population growth is stabilizing, it is an indicator of effective health policies, say UN, right. तो देखो, अगर हम Population जो थ्योरी होता है ना, हम उसको भी देखेंगे तो उसका जो ग्राफ है ना वो भी कुछ, मतलब वो जो ग्राफ है हम कहीं पे वो बीच में है जहाँ पे Population स्टेबलाइज हो रहा है। अगर हम टीएफआर की भी बात करें, जो है ना एनएफएसएस सर्वे आया था उसमें टीएफआर 2.1% के आसपास था, अप्रोक्सीमेट नंबर बता रहा हूं मैं, 2% के आसपास था। तो देखो 2% का टीएफआर होना एक सिंपल एक couple replacing you know them with the two children, तो कहीं ना कहीं Population स्टैग्नेंट हो जाएगा अगर टीएफआर 2 रहे तो। तो कुछ स्टेट्स है, अच्छा देखिए यहाँ पे है कुछ स्टेट्स है जैसे फर्टिलिटी रेट थोड़ा ज़्यादा है, ये तो फर्टिलिटी रेट 2.1 का, लेकिन बिहार का टीएफआर थोड़ा सा ज़्यादा है 2 पॉइंट, वो एग्जैक्ट नंबर तो एनएफएसएस शायद मई मंथ में आया था, तो एक बार आप उसको भी देख लेंगे, वो खैर पुराना न्यूज़ हो गया, बट यहाँ पे आप लॉजिक को समझो। टीएफआर दो क्या टोटल फर्टिलिटी रेट दो के आसपास आ जाने का मतलब ये है Population स्टैग्नेंट हो रहा है, एंड ये दो के आसपास एकदम इमीडिएट नहीं आता है। ये इसको मत मान के चलो तीन से दो आने में almost you know thirty thirty five years का जर्नी होता है, and that has actually happened. Nineteen eighties से स्टेबलाइज या गिरना शुरू हुआ नाइनटीन एटीज पे। नाइनटीन एटीज पे क्या हुआ है, डेथ रेट डिक्लाइन हुआ है, ठीक है, और जो बर्थ रेट है वो भी डिक्लाइन हुआ है। तो डेथ रेट तो देखो ये तो 1960 के आसपास से ही गिरना शुरू हो गया, because government को ये समझ में आ गया कि हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है, right, through, through clinics at local level. तो अब हम वो Population टॉपिक को बहुत डीप डिस्कस नहीं करेंगे, but yes you should have a basic idea कि ये ऐसे होता है। अब हम, आ, अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे, वो है कुछ वन लाइनर। एक है Mahindra and Mahindra farm plant, farm machinery plant. Union Agriculture and Farmer Welfare Minister Shri Narendra Singh Tomar today inaugurated the first greenfield farm machineries plant of Mahindra and Mahindra at Pithampur in Madhya Pradesh. ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। युद्ध अभ्यास जो कि एटीन्थ एडिशन है इंडिया यूएस का, जो पिछले साल कहाँ पे हुआ था, यूएस में हुआ था, वो अभी इंडिया में जोधपुर में होने वाला है, युद्ध अभ्यास 2022 इंडिया एंड यूएस के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट आता है आई एफ ई वी। तो देखो इंडियन एयरफोर्स भी ग्रीन मोबिलिटी की तरफ मूव कर रहा है। They have inducted a fleet of electric vehicle, you know, in, in, uh, keeping with the government's initiative on introduction of green mobility. ठीक है, with this we are done for the day. Let's meet tomorrow morning once again. Till then, unfold your potential with ixamBee. All the best for all the exam that you are preparing and prepare 50% faster with ixamBee.